नमस्कार दोस्तों, बिब्लियोफाइल के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत है। बच्चों, आप सभी को पता है कि SSC जीडी 2024-25 की भर्ती आ चुकी है और इस बार जो पदों की संख्या है वो आपके सामने है, उनतालीस से भी ज्यादा पद आए हैं। और मैं आपको बता देता हूं कि पिछली साल जो छब्बीस हजार की वैकेंसी निकली थी SSC जीडी की, उसको बढ़ाकर आपको पता है कि छियालीस हजार से भी ज्यादा कर दिया गया था। तो ये प्रबल संभावना है कि इस बार भी लगभग ये आगे जाके लगभग पैंतालीस से पचास हजार के आसपास होने की संभावना है। फिर भी अगर नहीं भी होती है तो चालीस हजार पद कम नहीं होते हैं। और SSC जीडी के लिए जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, जो शिक्षा का स्तर है, वो केवल टेंथ क्लास है। जिस भी बच्चे ने टेंथ क्लास पास की है, दसवीं क्लास पास की है, उसके लिए तो सुनहरा अवसर है। जो आर्मी में जाना चाहता है, सेना में जाना चाहता है, जिसको आर्मी में जाने का चस्का है, टेंथ क्लास पास की हो। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि इसके अंदर फिर एग्जाम फॉर्म भी बहुत ज़्यादा लगते हैं, क्योंकि इसका मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, दसवीं पास होनी चाहिए। इसमें ट्वेल्थ पास वाला बच्चा भी अप्लाई करता है, ग्रेजुएशन वाला बच्चा भी अप्लाई करता है। तो इस लिहाज से इसमें जो कैंडिडेट्स होते हैं वो काफ़ी अपीयर होते हैं। तो आज हम इसको डिटेल में समझने का प्रयास करेंगे कि इस बार जो SSC जीडी 2024-25 की वैकेंसी आई है, कब से कब तक फार्म लगाए जा रहे हैं, कब इसकी एग्जाम होगी, एग्जाम पैटर्न क्या होगा, इसका syllabus क्या है, है ना, एग्जाम की स्कीम, एग्जाम का syllabus, एग्जाम का पैटर्न, फिजिकल स्टैंड क्या होना चाहिए, रनिंग वगैरह क्या होती है, एनसीसी का यदि आपके पास सर्टिफिकेट हो क्या होगा, एज क्वालिफिकेशन क्या है, सारे के सारे नोटिफिकेशन वो डिटेल में समझेंगे ताकि आप किसी प्रकार की त्रुटि ना करें और आप इस अवसर का महत्वपूर्ण फायदा उठा पाए। SSC जीडी 2024-25 की वैकेंसी है, उनतालीस हजार से भी ज्यादा पद है। सबसे पहले नोटिफिकेशन की बात करते हैं। नोटिफिकेशन आपके सामने है, constable GD in central armed police forces, SSF rifles, Assam rifles, sepoy and narcotics central bureau 2025, इसको हम एक नाम से SSC जीडी बोलते हैं। कांस्टेबल बनता है इसके अंदर जो भी है आर्म्ड फोर्सेज के अंदर, हमारे सशस्त्र सेना के अंदर। आपको पता है कि जो फॉर्म निकले हैं वो फॉर्म पहले निकल चुके हैं और 5 तारीख से लेकर 14 तारीख तक, मतलब 5 सितंबर से लेकर 14 अक्टूबर तक इसको भरा जाएगा। लगभग आपके पास 40 दिन का वक्त है। तो एक बात मैं अभी बोलना चाहूंगा कि बच्चों, आपको जो एग्जाम फॉर्म है वो अभी भर देना चाहिए। लास्ट टाइम पे आप मत रुका करो कि भाई जब 2 4 5 दिन बचे हैं तब लास्ट टाइम पे देख लेंगे, क्योंकि लास्ट टाइम कभी नहीं आता, सर्वर बहुत ज़्यादा बिजी हो जाता तो आपका फॉर्म कई बार रुक जाता है। तो अभी मिड में शुरुआती दौर में आपको एग्जाम का फॉर्म भर देना चाहिए, लास्ट वाली तारीख का कभी इंतजार मत किया करो, ठीक है। लास्ट डेट क्या है फॉर्म रिसिप्ट की, 14 अक्टूबर, अगले महीने की 14 तारीख है, ठीक है। और आप करेक्शन भी कर सकते हैं भरने के बाद, ठीक है।
नवंबर के महीने में आप इसमें करेक्शन कर सकते हैं। ये आपको तारीख दी गई है पांच तारीख से लेकर सात तारीख तक, अगर कोई त्रुटि हो जाती है तो। बाकी मैं तो ये कहूंगा कि त्रुटि आपको नहीं करनी चाहिए। और जो एग्जाम होगी आपको जनवरी फरवरी 2025 में इसकी एग्जाम टेंटेटिव डेट है ये, ठीक है, टेंटेटिव डेट है। और स्वाभाविक सी बात है नंबर ऑफ एप्लीकेशन बहुत ज्यादा लगेंगे तो हो सकता है ये बढ़ जाए। तो आपकी जनवरी फरवरी 2025 में इसकी एग्जाम होने वाली है। बात करें वैकेंसीज की, वैकेंसीज आपके सामने है। टोटल वैकेंसी जो निकल के आई है वो है उनतालीस हजार चार सौ इक्यासी, उनतालीस हजार चार सौ इक्यासी SSC जीडी 2024-25 की टोटल वैकेंसीज है। और यहां पर आपको नाम दिखाई दे रहा है BSF, CISF, CRPSF, SSB, ITBP, AR, SSB, NCB, narcotics department भी इसी में डाल दिया गया है। ये पुरुषों के लिए है, ठीक है, पुरुषों के लिए कितनी है पैंतीस हजार छह सौ बारह और महिलाओं के लिए कितनी है तीन हजार आठ सौ उनसठ और ये टोटल कितनी है उनतालीस हजार चार सौ इक्यासी। और पे स्केल आपको पता है, ठीक है, पे स्केल अट्ठारह हजार से छप्पन हजार तक और इक्कीस हजार से सत्तर हजार के आसपास तक आपको पे स्केल मिलेगा। पे स्केल तो आपको देखना नहीं है, पहले प्रायोरिटी तो आपको ये होनी चाहिए कि हमें जॉब लेनी है, हमें जॉब में अपने आप को सेलेक्ट करना है, उन चुनिंदा लोगों में सेलेक्ट करना है जिनके पास सरकारी नौकरी होती है। अब हम बात करते हैं एज का क्राइटेरिया, ठीक है, एज लिमिट क्या है। आपकी एज लिमिट काउंट होगी एक एक दो हजार पच्चीस से, अगले साल एक जनवरी 2025 से आपकी एज लिमिट काउंट होगी। आप 18 से 23 साल के बीच में आपकी एज होनी चाहिए, फ्रॉम 18 ईयर टू 23 ईयर्स। और मैं आपको ये बता दूं कि आपका जन्म दो एक दो हजार पहले से ना हुआ हो और एक एक दो हजार सात के बाद ना हुआ हो। पांच साल का आपको ये रेंज दी गई है कि 18 से 23 साल की आपकी उम्र होनी चाहिए। आपका जन्म दो एक दो हजार दो से पहले ना हुआ हो, है ना, वरना आप 23 साल से ऊपर निकल जाएंगे। और आपका जन्म एक एक दो हजार सात के बाद भी ना हुआ हो, वरना आपकी उम्र 18 साल से कम रह जाएगी। तो 18 से 23 साल की उम्र के बच्चे सब इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और एज काउंट होगी एक एक दो हजार पच्चीस तक, मतलब इस तारीख तक एक एक दो हजार पच्चीस तक आप 18 से 23 साल की रेंज में आने चाहिए। और एज रिलैक्सेशन का आपको पता है, एज रिलैक्सेशन क्या है, एससी और एसटी के लिए आपको पता है पांच साल की छूट दी गई है, ओबीसी के लिए तीन साल की छूट दी गई है, एक्स सर्विसमैन को तीन साल की छूट दी गई है, है ना। वो बच्चे जो गुजरात के अंदर जो 2002 में दंगे हुए थे और जो पंजाब के अंदर उन्नीस सौ चौरानवे में कम्युनल राइट्स हुए थे, तो पंजाब के अंदर उन्नीस सौ चौरासी में इंदिरा गांधी की डेथ के बाद जो कम्युनल राइट्स हुए थे और गुजरात के जो गोधरा नाम की जगह है वहां पर 2002 में हिंदू मुस्लिम्स के दंगे हुए थे, इनका अगर कोई पीड़ित है, ठीक है, और अगर वो जनरल कैटेगरी में आ रहा है तो उसको पांच साल का रिलैक्सेशन है, अगर वो ओबीसी कैटेगरी में आ रहा है तो उसको आठ साल का रिलैक्सेशन है, और अगर वो एससी एसटी में आ रहा है तो उसको दस साल का रिलैक्सेशन है। तो गोधरा कांड 2002 के विक्टिम्स, उनके बच्चे और जो उन्नीस सौ चौरासी के पंजाब में दंगे हुए थे इंदिरा गांधी की डेथ के बाद, इन लोगों के लिए जनरल, ओबीसी और एसटी एससी के लिए ये वाला एज रिलैक्सेशन भी आपको दिया गया है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो आप टेंथ पास होने चाहिए। अब ध्यान से सुन लो, एक एक 2025 तक आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए। अभी भी आपके पास तीन साढ़े तीन महीने है। अभी कौन सा महीने चल रहा है? सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, 31 दिसंबर तक आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए। डिग्री की कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है। मार्कशीट तो आपकी कभी भी आ जाएगी, सॉरी मार्कशीट तो बाद में आपकी आती रहती है। यहां पर बात हो रही है कि आपका रिजल्ट एक एक दो हज़ार पच्चीस से पहले डिक्लेयर हो जाना चाहिए, मतलब 31 दिसंबर 2024 तक आप 10वीं पास कर चुके हो। The candidate must have passed the matriculation और 10th examination from recognised university as on before the cut off date एक एक दो हज़ार पच्चीस से पहले या एक एक दो हज़ार पच्चीस तक, इस डेट को भी इंक्लूड किया गया है। इस तारीख तक आपके पास टेंथ का रिजल्ट आ जाना चाहिए। मार्कशीट भले बाद में आ जाए उसकी कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा नहीं है कि आपके हाथ में मार्कशीट होगी तब भी भर पाओगे, आप एग्जाम का फॉर्म भर दो, बस रिजल्ट आ जाना चाहिए। मार्कशीट भले बाद में आ जाएगी। और जो इस तारीख के बाद में जिसका रिजल्ट आएगा ना, उसको फिर इसके लिए अप्लाई करने की कोई जरूरत नहीं है, वो डिसेबल हो जाएगा। अगर आपके पास एनसीसी का सर्टिफिकेट है, है ना, एनसीसी का तीन कैटेगरी का सर्टिफिकेट बनता है, A category, B category, C category. तो जो भी कैटेगरी का आपके साथ सर्टिफिकेट है उसके अनुसार आपको यहां पर मार्क्स मिलते हैं। यदि आपके पास एनसीसी की ए कैटेगरी का सर्टिफिकेट है ना, तो आपको दो परसेंट मार्क्स मिलेंगे। मैक्सिमम मार्क्स के दो परसेंट मार्क्स मिलेंगे। मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं? एक सौ साठ। अस्सी क्वेश्चन आते हैं, एक क्वेश्चन दो नंबर का है, तो टोटल मार्क्स कितने? 160। 160 का दो परसेंट करोगे तो सोलह दूना बत्तीस, तीन पॉइंट दो मार्क्स आपके इंक्रीज हो जाएंगे अगर आपके पास एनसीसी ए कैटेगरी का सर्टिफिकेट है तो। अगर आपके पास एनसीसी बी कैटेगरी का सर्टिफिकेट है तो आपको तीन परसेंट मार्क्स मिलेंगे। किसके मार्क्स मिलेंगे? तीन परसेंट टोटल मार्क्स के। तो 160 को तीन से मल्टीप्लाई करो, सोलह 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 दूना बत्तीस, सोलह तीन अड़तालीस, चार पॉइंट आठ मार्क्स आपको यहां ऐड हो जाएंगे। और अगर आपके पास एनसीसी सी कैटेगरी का सर्टिफिकेट है तो आपके पांच परसेंट मार्क्स बढ़ जाएंगे। मैक्सिमम मार्क्स के पांच परसेंट मार्क्स, मतलब 160 मैक्सिमम मार्क्स इसका पांच परसेंट कटो, सोलह पांच अस्सी, आठ मार्क्स आपको मिल जाएंगे। तो आप देख लो आपके पास कौन सी एनसीसी कैटेगरी का सर्टिफिकेट है, आप उसको लगाना जरूर, क्योंकि इसकी वजह से आपके मार्क्स बढ़ेंगे। और मैं आपको बता दूं एनसीसी का सर्टिफिकेट एक एक दो हज़ार पच्चीस से पहले आपके पास आ जाना चाहिए। इस तारीख से पहले का एनसीसी सर्टिफिकेट होना चाहिए। एज क्वालिफिकेशन में भी यही तारीख है और सर्टिफिकेट में भी यही तारीख है। एक एक दो हज़ार पच्चीस से पहले आपके पास एनसीसी का सर्टिफिकेट आ जाना चाहिए। और ये जो एनसीसी का सर्टिफिकेट है ये एक्स सर्विसमैन के लिए नहीं है, क्योंकि एक्स सर्विसमैन को तो एक्स सर्विसमैन का रिजर्वेशन मिल चुका है।
अब उसको इस बात का रिजर्वेशन नहीं मिलेगा कि उसको एक्स सर्विसमैन का भी रिजर्वेशन मिल रहा है और उसको फिर एनसीसी सर्टिफिकेट का भी फायदा मिल रहा है, तो ऐसा नहीं होगा। अगर कोई एक्स सर्विसमैन है ना, उसके लिए ये एनसीसी का सर्टिफिकेट अप्लाई नहीं होगा, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और आगे हम चलेंगे तो फिर एप्लीकेशन फीस आती है। एप्लीकेशन फीस सिंपल है, सौ रुपए लिए जाएंगे आपसे, सौ रुपए लिए जाएंगे किससे? जनरल और ओबीसी कैटेगरी से। जो सामान्य वर्ग है जनरल कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी से, इन दोनों से क्या लिए जाएंगे? सौ सौ रुपए लिए जाएंगे। जितनी भी महिलाएं हैं, मतलब बच्चियां हैं, वुमेन्स है, चाहे वो किसी भी कैटेगरी की हो, जनरल कैटेगरी की हो, ओबीसी कैटेगरी की हो, एससी एसटी कैटेगरी हो, किसी भी कैटेगरी की यदि बच्ची है, वुमन है, तो उसके लिए फ्री है। वुमेन कैंडिडेट्स के लिए किसी भी कैटेगरी की वुमेन कैंडिडेट हो, बच्चियों के लिए सब कैटेगरी के लिए फ्री कर रखा है। पुरुषों की जब हम बात करते हैं, बच्चों की जब हम बात करते हैं, तो जनरल कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी के बच्चों को सौ सौ रुपए देना है। बाकी जो एससी एसटी के बच्चे हैं, है ना, एसटी एससी के जो बच्चे हैं या एक्स सर्विसमैन है ना, इनके लिए छूट है। तो सभी बच्चियों के लिए छूट है, एससी एसटी और एक्स सर्विसमैन के लिए छूट है। पैसा केवल दो कैटेगरी के बच्चों को देना है, एक तो ओबीसी कैटेगरी और एक जनरल कैटेगरी। कितना देना है? सौ सौ रुपए देना है, ठीक है। और आप 15/10/2024 अगले महीने की जो 15 तारीख है ना, उस तारीख तक आप पेमेंट कर सकते हैं। 14 तारीख तक तो आपको फॉर्म भरने की डेट है और एक दिन और बढ़ा के दिया गया कि 15 तारीख तक आप पेमेंट कर देना, इससे ज्यादा लेट मत करना। तो फीस को इश्यू नहीं है। एग्जाम की स्कीम की बात करते हैं, ठीक है। देखो दो साल से थोड़ा पैटर्न चेंज हो गया है, है ना। दो साल से पहले की अगर हम बात करें तो टोटल आपके 100 क्वेश्चन आया करते थे पहले, और 100 क्वेश्चन, एक क्वेश्चन एक नंबर का होता था, 100 मार्क्स का हुआ करता था, 100 क्वेश्चन 100 नंबर के हुआ करते थे। लेकिन अब दो साल से पैटर्न चेंज कर दिया है। अब क्वेश्चंस कितने आते हैं? अस्सी, अस्सी क्वेश्चंस आते हैं और एक क्वेश्चन कितने नंबर का होता है? दो नंबर का होता है। तो टोटल जो मार्क्स हो जाएंगे आपके वो कितने हो जाएंगे? 160 हो जाएंगे, 160। यहां पर आप देखो general intelligence and reasoning, reasoning के 20 क्वेश्चन आएंगे, एक क्वेश्चन दो नंबर का तो 40 मार्क्स हो गए। फिर जो आपको जीके सेक्शन है, जीके सेक्शन के 20 क्वेश्चंस आएंगे, एक क्वेश्चन दो नंबर का तो 40 यहां से हो गए। और फिर आपके जो एलिमेंट्री मैथमेटिक्स है, जो 10वीं क्लास की जो मैथमेटिक्स है ना, उसके 20 क्वेश्चन आएंगे और ये एक क्वेश्चन दो नंबर का 40 मार्क्स। और हिंदी अंग्रेजी 20 क्वेश्चन आएंगे, 20 दूना 40। देखो हिंदी या अंग्रेजी में से एक सेलेक्ट करना है, चार सेक्शन आएंगे, Reasoning का, जीके का, Math का, और हिंदी और अंग्रेजी में से आपको कोई एक सेलेक्ट करना है। यदि आप हिंदी सेलेक्ट करते हैं तो हिंदी भाषा का पेपर देना है, और यदि आप English सेलेक्ट करते हैं तो English भाषा का पेपर देना है। तो जैसे मान लो मैं सेलेक्ट करता हूं तो मैं सेलेक्ट करूंगा हिंदी, तो मुझे क्या-क्या पेपर देना है? मुझे पेपर में दिखाई देगा Reasoning दिखाई देगा, जीके दिखाई देगा, Math दिखाई देगा और हिंदी दिखाई देगी, English मुझे दिखाई नहीं देगा, ठीक है। तो किसी एक को आपको चूज करना पड़ता है कि कौन सी भाषा आप लेना चाहते हैं। तो टोटल मार्क्स कितने हो गए? 160। तो टाइम कितना है? 60 मिनट।
एक घंटे में आपको 80 क्वेश्चन करने हैं और टोटल जो मार्क्स हो कितने हैं 160। नेगेटिव मार्किंग का भी प्रावधान किया गया है। यदि एक आंसर आप गलत कर देते हैं, एक क्वेश्चन को यदि आप गलत कर देते हैं तो आपको 0.5 मार्क्स काट ले जाएंगे। एक क्वेश्चन को गलत करते ही, एक क्वेश्चन के गलत करते ही आपको 0.5 मार्क्स काट ले जाएंगे। तो नेगेटिव मार्किंग नहीं करनी है। कहने का मतलब यह है जो आपको आता है ना उतना ही आपको करना है। और मैं आपको बता दूं कि 15 भाषाओं में पेपर हो गई। 15 भाषाओं में कौन कौन सी? हिंदी और अंग्रेजी दो भाषाएं तो ये, और 13 रीजनल लैंग्वेज है, क्षेत्रीय भाषाओं को शामिल किया गया है। आसाम, बंगाली, गुजरात, कन्नड़ा, कोंकणी, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, उड़िया, पंजाबी, तमिल, तेलुगु और उर्दू। तो दो तो English, हिंदी और अंग्रेजी, और 13 ये स्थानीय भाषाएं, क्षेत्रीय भाषाओं को ऐड करके 15 भाषाओं में पेपर आएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। SYLLABUS आपको पता है, जो Reasoning का SYLLABUS हो सेम टू सेम SSC वाला है SYLLABUS आपका, जो आपको SSC cgl, SSC MTS, SSC cgl का जो आप Reasoning का SYLLABUS लेके चलते हैं वो का वही है। जी का जीके का SYLLABUS भी वही है सारा का सारा, वही आपकी history, polity, eco, geography, science के तीनों subject, static, art and culture और आपका करंट अफेयर, वो सारा का सारा जीके का मामला है। Math की जब मैं बात करता हूं तो Math के भी सारे के सारे टॉपिक है, दो टॉपिक को छोड़ देना आप तो, एक तो आपका ज्योमेट्री, एक आपका ट्रिग्नोमेट्री, ज्यामिति और त्रिकोणमिति, इन दोनों को छोड़ देना। इन दोनों के अलावा जितने भी टॉपिक होते हैं मैथमेटिक्स में आपके SSC के एग्जाम में, वो सारे के सारे इसमें आएंगे। ठीक है, यहां पर आपका नंबर सिस्टम भी आएगा और यहां पर आपका मेंसुरेशन भी आएगा। ठीक है, मेंसुरेशन टू डी थ्री डी को यहां पे ऐड किया गया है। दो जो बड़े वाले जो गंभीर टॉपिक होते हैं बच्चे जिनसे बचते हैं, एक तो ट्रिग्नोमेट्री त्रिकोणमिति है ना, और साइन कोस थीटा, और एक आपका ज्योमेट्री ज्यामिति, जहां पर आपको बहुत सारी आकृतियों को देखना पड़ता है। तो इन दोनों को छोड़कर बाकी सारे आपके टॉपिक है। और English और हिंदी की जब हम बात करते हैं तो जो भी आप चूज करोगे सामान्य हिंदी अंग्रेजी की पूछी जाएगी आपसे। अब इसके बाद हम बात करते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड की, थोड़ी फिजिकल एफिशिएंसी की बात करते हैं। ठीक है, PET test, physical efficiency test आपका करवाया जाएगा। पहला जो प्रोसेस है वो है written exam. Written exam qualify करने के बाद आपका फिजिकल करवाया जाएगा। और फिजिकल में कितना दौड़ना है आपको, जो मेल है 5 किलोमीटर की दौड़ दौड़नी है 24 मिनट के अंदर। 24 मिनट के अंदर 5 किलोमीटर आपको दौड़ना है। और जो फीमेल कैंडिडेट है, जो बच्चियां हैं, उनको 1600 मीटर दौड़ना है साढ़े आठ मिनट के अंदर। 1600 मीटर मतलब 1.6 किलोमीटर साढ़े आठ मिनट के अंदर दौड़ना है, सभी लोगों के लिए है ये। लेकिन जो लद्दाख रीजन के बच्चे हैं, लद्दाख रीजन वाले बच्चों के लिए क्या किया गया है कि उनको 1600 मीटर ही दौड़ना है 7 मिनट में। जो बच्चे हैं लद्दाख रीजन के, जो मेल कैंडिडेट है, उनको 1600 मीटर ही दौड़ना है 7 मिनट में। और जो फीमेल कैंडिडेट है लद्दाख रीजन की जो बच्चियां हैं, उनको 800 मीटर दौड़ना है 5 मिनट के अंदर। तो लद्दाख रीजन के लिए अलग से स्टैंडर्ड है, बच्चों को दौड़ना है 1600 मीटर सात मिनट में और बच्चियों को दौड़ना है 800 मीटर पांच मिनट में। लद्दाख रीजन के अलावा और कोई भी रीजन, कोई भी कैटेगरी, सबके लिए आपको क्या किया गया है, पांच किलोमीटर दौड़ाया जाएगा 24 मिनट के अंदर और बच्चियों को 1600 मीटर दौड़ाया जाएगा साढ़े आठ मिनट के अंदर। अब हम बात करते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड। वो तो फिजिकल एफिशिएंसी चेक की जा रही थी, आपकी शरीर की क्षमता चेक की जा रही थी। अब आपका फिजिकल स्टैंडर्ड होगा, आपके शरीर का जो स्टैंडर्ड है। और हाइट की सबसे पहले बात करती है, हाइट कितनी चाहिए मेल कैंडिडेट के लिए? 170 मीटर, सॉरी 170 सेंटीमीटर चाहिए, 170 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए। और फीमेल कैंडिडेट के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। अब देखो ये किस किस के लिए है, जनरल कैटेगरी के लिए है, ओबीसी कैटेगरी के लिए है और एससी कैटेगरी के लिए, तीनों के लिए ये ध्यान रखना। सामान्य वर्ग के लिए, ओबीसी वर्ग के लिए और अनुसूचित जाति वर्ग के लिए, शेड्यूल्ड कास्ट के लिए, एससी कैटेगरी भी इसमें शामिल है। इन तीनों कैटेगरी के लिए मेल को दौड़ना, सॉरी मेल की हाइट होनी चाहिए 170 सेंटीमीटर और फीमेल की हाइट होनी चाहिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर। इसके अलावा जो एसटी है, एसटी के लिए रिलैक्सेशन है, एसटी के लिए मेल कैंडिडेट की एक सौ बासठ पॉइंट पांच हाइट होनी चाहिए और फीमेल कैंडिडेट की 150 होनी चाहिए, ठीक है। इसके अलावा जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है अपने, सिक्किम, मिजोरम, मेघालय, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, ये जो अपने जो नॉर्थ ईस्टर्न सेवन सिस्टर वाले जो राज्य है, इनके लिए कितना रखा गया है, एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर मेल की और एक सौ सैंतालीस पॉइंट पांच फीमेल की। इसके अलावा जो लेफ्ट विंग एक्स सर्विसमैन है उनके लिए ये है, और जो आपके मराठाज होते हैं, है ना, और आसाम के लोग होते हैं, गोरखाज होते हैं, इनके लिए थोड़ी कम की गई है, एक सौ पैंसठ के आसपास इनकी की गई है। तो 170 और एक सौ सत्तावन मेल और फीमेल की, जनरल, ओबीसी और एससी कैटेगरी के लिए, एससी कैटेगरी के लिए रिलैक्सेशन नहीं है, रिलैक्सेशन केवल एसटी कैटेगरी के लिए है। एससी को तो 170 और एक सौ सत्तावन लिया जाएगा, इस बात का विशेष ध्यान रखना, क्योंकि कुछ बच्चे क्या करते हैं कि साहब एज में रिलैक्सेशन है एससी एसटी कैटेगरी में, है ना, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में रिलैक्सेशन है, तो यहां पर भी रिलैक्सेशन होगा। हाइट में एससी कैटेगरी को रिलैक्सेशन नहीं दिया गया है, केवल एसटी कैटेगरी को रिलैक्सेशन दिया गया है। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, चेस्ट की जब हम बात करते हैं तो फिर चेस्ट में वही वाली बात होती है, जनरल कैटेगरी, ओबीसी कैटेगरी और एससी कैटेगरी तीनों के लिए कितना है, 80 सेंटीमीटर। 80 सेंटीमीटर तो नॉर्मल होना चाहिए, फुलाने के बाद वो पिचासी सेंटीमीटर हो जाना चाहिए। एक्सपेंशन कितना है, 5 सेंटीमीटर, तो टोटल कितना हो गया, पिचासी सेंटीमीटर। नॉर्मल 80 सेंटीमीटर होना चाहिए और उसको एक्सपेंड करने के बाद, फुलाने के बाद पिचासी सेंटीमीटर हो जाना चाहिए। ये किसके लिए है, ये है जनरल, ओबीसी और एससी कैटेगरी के लिए। एसटी कैटेगरी की जब आप बात करोगे तो एसटी कैटेगरी के लिए कितना है, छिहत्तर सेंटीमीटर नॉर्मल होना चाहिए, फुलाने के बाद पांच और बढ़ा दिया जाएगा तो इक्यासी हो गया ये, ठीक है। इसके अलावा गोरवालीज, मराठाज, गोरखाज, आसाम, इन लोगों के लिए क्या है, अठहत्तर सेंटीमीटर, और फुलाने के बाद कितना हो जाना चाहिए, पांच बढ़ा दो तिरासी। और ये जो आपको नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है इनके बच्चों के लिए कितना है, सतहत्तर, फुलाने के बाद कितना जाएगा, सतहत्तर और पांच बयासी, ठीक है। तो जनरल, ओबीसी और एससी कैटेगरी के जो बच्चे हैं उनके लिए अस्सी तो नॉर्मल है, फुलाने के बाद पिचासी हो जाना चाहिए। एसटी को यहां पर रिलैक्सेशन दिया गया है, यहां पर एससी को रिलैक्सेशन नहीं है चेस्ट के अंदर भी। एसटी के लिए छिहत्तर रखा गया है नॉर्मल, और फुलाने के बाद ही कितना हो जाना चाहिए, इक्यासी हो जाना चाहिए। इसके बाद में मोड ऑफ सिलेक्शन यदि आप देखोगे, एग्जाम की सिलेक्शन की प्रक्रिया को यदि आप देखोगे तो हमें अब तक यह समझ में आया कि साहब सबसे पहले कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, रिटन एग्जाम होगी जिसमें चार सब्जेक्ट आएंगे, Reasoning, Math, जीके और आपका हिंदी अंग्रेजी में से कोई एक चूज करना है। अस्सी क्वेश्चन आएंगे एक सौ साठ मार्क्स के, एक ही पेपर होगा, है ना, एक स्टेज होती है यहाँ पर रिटन एग्जाम की, और वो मैंने आपको बता दिए। उसके बाद आपका फिजिकल स्टैंडर्ड और फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, रनिंग होगी, चेस्ट वगैरह, हाइट वगैरह इसका मेजरमेंट होगा। उसके बाद में आपका मेडिकल होगा और मेडिकल के बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। अब यहां पर एक फनी चीज लिखी हुई है, आपको सिलेक्शन लेने के लिए यदि आप जनरल कैटेगरी में आपको तीस परसेंट मार्क्स स्कोर करना है, एक सौ साठ का तीस परसेंट अड़तालीस, अड़तालीस मार्क्स लाने भाई, किसको लाने अड़तालीस मार्क्स? जनरल कैटेगरी के बच्चे को। देखना थोड़ा, पच्चीस, एक सौ साठ का पच्चीस परसेंट आप करोगे तो कितना आ जाएगा, इसको चालीस मार्क्स लाने हैं भाई। और एक सौ साठ का ऑल अदर कैटेगरीज के लिए, एससी एसटी के लिए एक सौ साठ का बीस परसेंट करो जरा, सोलह दूना बत्तीस, बत्तीस नंबर लाना है, हद हो गई भाई। एक सौ साठ का टोटल पेपर है बेटा, एक सौ साठ का टोटल मैक्सिमम मार्क्स का पेपर है, और जनरल कैटेगरी के बच्चे को तीस परसेंट मार्क्स लाने हैं, मतलब उसको अड़तालीस मार्क्स लाने हैं। ओबीसी कैटेगरी या ईडब्ल्यूएस के बच्चे को पच्चीस परसेंट मार्क्स लाने हैं, चालीस मार्क्स लाने हैं, और एस टी एस सी को लाने हैं बीस परसेंट। ये फालतू बकवास होती है, कहने का मतलब ये है, ये फालतू बकवास है, कमीशन को ऐसी बकवास करनी नहीं चाहिए, इसका कोई मतलब ही नहीं है। मतलब क्यों नहीं है, मैं आपको कट ऑफ दिखाता हूं, यहां पे देखो बोर्ड पे जरा, ये पिछले साल की कट ऑफ है आपके सामने। टोटल मार्क्स कितने हैं, एक सौ साठ। अब देखो जरा कट ऑफ, जो मेल कैंडिडेट है, पुरुष कैंडिडेट है, उनकी कट ऑफ, जनरल की कट ऑफ देखो एक सौ तिरपन पॉइंट छप्पन, एक सौ साठ में से एक सौ तिरपन पॉइंट छप्पन गई है। ओबीसी के जो कैंडिडेट है उनकी कट ऑफ है एक सौ बावन पॉइंट अट्ठाईस, एक सौ साठ में से एक सौ बावन पॉइंट अट्ठाईस गई है। तो आप जरा ये देखो जरा, यहां पर अड़तालीस, चालीस और बत्तीस, ये केवल और केवल फालतू बकवास होती है। इस स्टैंडर्ड को आपको कभी देखना नहीं है, आपको तो अपना बेस्ट देना है, अपने हिसाब से बेस्ट कोशिश करनी है, अपना बेस्ट देना है, जितनी भी आपके अंदर क्षमता है पूरी क्षमता के साथ प्रदर्शन करना है और अपने आप का दिखाना है कि मैं भी इस जिंदगी में एग्जिस्ट करता हूं, मेरा भी कुछ वजूद है, मैं भी सरकारी नौकरी प्राप्त करने का मादा रखता हूं। ठीक है, तो आप कट ऑफ देख लो, महिलाओं की कट ऑफ देख लो, जो बच्चियां हैं 160 में से जनरल कैटेगरी की 146 और ओबीसी कैटेगरी की 144, तो कट ऑफ देख लो भाई, आप कट ऑफ देख के अंदाजा लगा सकते हैं कि इसके अंदर कितना ज्यादा कंपटीशन है। लेकिन कंपटीशन ज्यादा है इस बात की कोई शक नहीं है। केवल और केवल आप देखो 160 और एक में कितना अंतर है, छह नंबर का अंतर है। छह नंबर के अंदर अंदर सारे के सारे जनरल के कैंडिडेट ले लिए, इससे नीचे वाले जितने भी है वो सब बाहर हो गए थे। तो कट ऑफ का मायना देख लो आप, तो आपको पूरा प्रयास करना, पूरी मेहनत करनी है और आराम से सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि उनतालीस हजार के आसपास पद है, इसका मतलब है कि अच्छे खासे पद हैं, फॉर्म भी अच्छे खासे भरे जाएंगे। तो जो आप SSC की तैयारी कर रहे हैं अपने इंस्टीट्यूट के अंदर, आपने देखा होगा अपना SSC जीडी का बैच चल भी रहा है, है ना, SSC जीडीएस का बैच धमाकेदार चल रहा है, जबरदस्त चल रहा है, आपको वही पढ़ाया जाएगा जो आपकी एग्जाम में आएगा। और अभी आप देख भी रहे हैं कि SSC cgl की जो एग्जाम हो रही है, सारे के सारे क्वेश्चंस आपके नोट से नजर आ रहे हैं, मतलब ऑप्शन के साथ आपके नोट से सारे के सारे क्वेश्चन आ रहे हैं। तो आपको क्या प्रयास करना है, आइए कोचिंग में एडमिशन लीजिए और SSC जीडी का बैच ज्वाइन कीजिए, ये आपको सिलेक्शन तक लेके जाएगा। हम आपके साथ सिलेक्शन तक रहेंगे, जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता किसी एग्जाम में तब तक हम आपके साथ रहते हैं। तो आपको अच्छा प्रदर्शन करना है और फॉर्म लगा दो और पूरी तैयारी के साथ, पूरे क्षमता के साथ प्रदर्शन करो, तो आपको, आपको आराम से government job मिल जाए। तो आज के लिए इतना ही करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए सभी को धन्यवाद।